नमस्कार दोस्तों, एक बार पुनः स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel learn easy by Guru ji में। आज हम लोग हिंदी भाषा शिक्षण में भाषा और अधिगम और अर्जन से संबंधित जो भी आपके एग्जाम में पूछे गए थे प्रश्न, सारे सभी प्रश्नों का आज हम लोग देखने वाले हैं। साथ में महत्वपूर्ण 101 प्रश्न देखेंगे जो आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे, क्योंकि c tet के एग्जाम में प्रीवियस ईयर के जो भी प्रश्न बनते हैं उसको रिपीट करता नहीं, दोहराता है। यदि आप भी हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, साथ में बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा ताकि इस प्रकार का वीडियो बनाए तो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को, देखते हैं हम लोग पहला प्रश्न। पहला प्रश्न इस प्रकार है, कक्षा में भाषा की के प्रति बनाकर उसका उपयोग भाषा शिक्षण में करना चाहिए। विविधता या विद्वान, ऑप्शन ए दे दिया है, ऑप्शन बी दिया विविधता संवेदनशील, और ऑप्शन सी दिया संवेदनशीलता या कठोर, और एकरूपता या संवेदनशील। तो कक्षा में भाषा की क्या करनी चाहिए हमें? विविधता। क्या करनी चाहिए? विविध विविधता के प्रति संवेदनशील, संवेदनशील बनाकर उसका उपयोग भाषा शिक्षण में करने चाहिए। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा, विविधता एवं संवेदनशील। यह फर्स्ट पेपर दिसंबर 2019 में पूछा गया प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, प्राथमिक स्तर पर भाषाई क्षमताओं का विकास है और साहित्य है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका प्राथमिक स्तर पर भाषाई क्षमताओं का विकास क्या है? एक साध्य है। क्या है? एक साध्य है। और साहित्य क्या है? साहित्य एक साधन है। तो इसका सही उत्तर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, साध्य और साधन। c tet फर्स्ट पेपर दिसंबर 2019 में पूछा गया प्रश्न है। जो भी प्रश्न है आपके सभी किसी ने सभी आपके एग्जाम में पूछे गए ही प्रश्न हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चों की भाषाई क्षमताओं के आकलन के लिए सर्वाधिक सहायक है। ऑप्शन कह रहा है ए है बच्चों की परस्पर अनौपचारिक बातचीत, बी कह रहा है बच्चों की कक्षा में औपचारिक बातचीत, बच्चों और शिक्षक की परस्पर औपचारिक बातचीत और बच्चों का शिक्षक द्वारा प्रदत्त अभ्यास कार्य। तो इसका सही उत्तर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, बच्चों और शिक्षक की परस्पर औपचारिक बातचीत। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, कौन सा प्रश्न कक्षा में बहुभाषिता को पोषित करता है? बहुभाषिता, बहुभाषिता मतलब कई प्रकार की भाषा इत्यादि का बोलना या प्रयोग मिलाना। अच्छी लगने वाली महक को क्या कहेंगे? बुरी लगने वाली महक को क्या कहेंगे? तुम्हारे घर में किस किस की महक आती है? फूलों के नाम अपनी भाषा में लिखो। तो इसका सही उत्तर आपका ऑप्शन बी हो जाए, डी हो जाएगा कि फूलों के नाम अपनी भाषा में लिखो। ये क्या होता है? बहुभाषिता को दर्शाता है। ये c tet फर्स्ट पेपर दिसंबर 2019 में पूछा गया प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे पाँच प्रश्न निम्न में से कौन सा प्रश्न बच्चों की भाषा क्षमता के विकास में सर्वाधिक सहायक है? डाल डाल का इस्तेमाल करते हुए वाक्य बनाओ। बी कह रहा है तितली कली के पास कब गई होगी और क्यों? तितली और कली ने क्या खेल खेला है? तुम्हारी मनपसंद किताब कौन सा है? तो इसका सही उत्तर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, तितली कली के पास कब गई और क्यों। तो इसमें क्या होगा, जो भी बच्चे होंगे वो चिंतन करके अपनी तार्किक क्षमता के हिसाब से अपने इस प्रश्न का उत्तर देंगे।
तो यहाँ पे कह रहा है ना, भाषा क्षमता के विकास में सर्वाधिक सहायक है। तो इसमें जो तितली कली के पास कब गई होगी और क्यों, तो इसमें जो भी बच्चे इसका आंसर देंगे तो वो अपने क्षमता के हिसाब से एक चीज़ें अपने मन में बना के जो भी इसका उत्तर होगा वो देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन छः है, कई बार बच्चे जब स्कूल आते हैं तो दो या तीन भाषाओं को और बोलने की क्षमता से लैस होते हैं। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, समझने। कई बार बच्चे जब स्कूल आते हैं तो दो या तीन भाषाओं को समझने, क्या होता है? समझने, समझने और बोलने की क्षमता से लैस होते हैं। ये भी फर्स्ट पेपर 2000 दिसंबर 2019 में पूछा गया प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, किसी विषय को सीखने का मतलब है उसकी को सीखना, उसकी को सीखना। तो इसका, इसमें क्या हम लोग भरेंगे? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी हो जाएगा अवधारणाओं और शब्दावली। यानी किसी विषय को सीखने का मतलब है उसकी अवधारणाओं, क्या है? अवधारणाओं, अवधारणाओं को सीखना और उसकी शब्दावली को सीखना, उसकी शब्दावली, शब्दावली को सीखना। तो इसका सही उत्तर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, बच्चे अपनी मातृभाषा का प्रयोग करते हुए हिंदी भाषा की कक्षा में अपनी बात कहते हैं, यह बात है क्या यह स्वाभाविक है, निंदनीय है, विचारणीय है, अनुचित है? तो इसका सही उत्तर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, ये एक स्वाभाविक बात है। क्या है? यह एक स्वाभाविक बात है। CTET फर्स्ट पेपर दिसंबर 2019 में पूछा गया प्रश्न। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, पहली कक्षा में भी लिखने के अंतर्गत आता है। पहली कक्षा में क्या वाक्य लिखना, शब्द लिखना या अक्षर बनाना भी लिखने के अंतर्गत आता है। लिखने के अंतर्गत कौन सा आता है? तो इसका सही उत्तर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, चित्र बनाना क्या होता है, लिखने के अंतर्गत आता है। ये भी दिसंबर 2019 में पूछा गया प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, प्राथमिक स्तर पर पढ़ना सीखने में सबसे कम महत्वपूर्ण है। प्राथमिक स्तर पर पढ़ना सीखने में सबसे कम महत्वपूर्ण है अनुमान लगाना, संदर्भा संदर्भानुसार अर्थ, अक्षरों की पहचान, पढ़ने का उद्देश्य। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, अक्षरों की पहचान। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, अक्षरों की पहचान। नेक्स्ट क्वेश्चन ग्यारह हम लोग देखेंगे, प्राथमिक स्तर पर बच्चों का भाषा विकास सर्वाधिक रूप से निर्भर करता है। किस पर निर्भर करता है? भाषा के कठोर आकलन पर, भाषा की पाठ्य पुस्तक पर, समृद्ध भाषिक परिवेश पर या भाषा की व्याकरणिक जानकारी पर।
तो भाषा के कठोर आकलन पर यह भी गलत हो जाएगा, भाषा भाषा की पा, पाठ्य पुस्तक पर यह भी गलत हो जाएगा, भाषा की व्यवहारिक जानकारी पर यह भी गलत हो जाएगा। आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, समृद्ध भाषिक परिवेश पर, इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग बारह देखेंगे। बच्चे अपनी जन्मजात भाषा अर्जन क्षमता के सहारे परिवेश में मौजूद भाषा अर्जित करते हैं, यह कथन किसे महत्वपूर्ण नहीं देता है, किसे महत्व नहीं देता, सॉरी किसे महत्व नहीं देता है। प्रश्न एक बार और देखेंगे। बच्चे अपनी जन्मजात भाषा अर्जन क्षमता के सहारे परिवेश में मौजूद भाषा अर्जित करते हैं, यह कथन किसे महत्व नहीं देता है? समृद्ध भाषा परिवेश को, ये तो सही हो जाएगा आपका। फिर कह रहा है भाषा नियमों में परिवर्तन, ये भी सही होगा, लेकिन ये ऑप्शन गलत हो जाएंगे। बात सही कह रहा है। भाषा नियमों में विस्तार को, ये भी सही है, लेकिन ये गलत हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर नहीं कह रहा है, महत्व तो नहीं देता है। भाषा अनुकरण करने में, जहाँ अनुकरण की बात आ जाएगी ये निगेटिव आपकी बात हो जाएंगे, तो ये सही उत्तर हो जाएगा। ये भी क्या है, जुलाई 2019 में पूछा गया प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाषा सीखने और भाषा अर्जित करने में मुख्य अंतर का आधार है। भाषा सीखने और भाषा अर्जित करने में मुख्य अंतर का आधार है भाषा परिवेश का, भाषा आकलन का, साक्षरता का या पाठ्य सामग्री का। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, भाषा परिवेश का। क्या मुख्य अंतर क्या है? भाषा परिवेश का। ये भी प्रश्न आपके पूछे गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको देखेंगे हम लोग चौदह। चौदह इस प्रकार है, बच्चे सामाजिक अंतःक्रिया से भाषा सीखते हैं, यह विचार किसका है? बच्चे सामाजिक अंतःक्रिया से भाषा सीखते हैं, यह विचार किसका है? जीन पियाजे का, स्किनर का, पावलोव का या वाइगोत्स्की का? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, वाइगोत्स्की का। वाइगोत्स्की का क्या कहते हैं कि जो भी बच्चे होते हैं सामाजिक अंतःक्रिया से भाषा सीखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे पंद्रह। वाइगोत्स्की ने भाषा विकास का परिप्रेक्ष्य प्रस्तुत किया है। व्यवहारवाद, व्यवहारवादी, समाज सांस्कृतिक, व्यवहार सांस्कृतिक या संज्ञानवादी। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, समाज सांस्कृतिक। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, भाषा सीखने और भाषा अर्जित करने में अंतर का मुख्य आधार है। भाषा की पाठ्य पुस्तकें, भाषा का लिखित आकलन, भाषा का उपलब्ध परिवेश, भाषा की जटिल रचनाएं। इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, भाषा का उपलब्ध परिवेश। ये CTET फर्स्ट पेपर दिसंबर 2018 में पूछा गया प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे सत्रह, भाषा सीखने के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? कौन सा कथन सही है? भा, भा, बच्चों में भाषा अर्जित करने की जन्मजात क्षमता होती है।
फिर कह रहे बच्चों में भाषा अर्जित करने की जन्मजात क्षमता नहीं होती है, तो ऑप्शन गलत हो जाएगा। बच्चे विद्यालय आकर ही भाषा सीखते हैं, भी गलत है। बच्चे विभिन्न संचार माध्यमों से ही भाषा सीखते हैं, भी गलत है। ऑप्शन ए सही हो, हो जाएगा, बच्चों में भाषा अर्जित करने की जन्मजात क्षमता होती है। आगे हम लोग देखेंगे प्रश्न अट्ठारह देखेंगे। अट्ठारह इस प्रकार है, भाषा सीखने सिखाने में आप किसे सबसे अधिक महत्वपूर्ण मानते हैं? संज्ञानात्मक विकास से सामाजिक अंतःक्रिया, दृश्य श्रव्य सामग्री या बाल साहित्य। तो इसका सही उत्तर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, सामाजिक अंतःक्रिया। सामाजिक अंतःक्रिया से क्या होता है, भाषा सीखने सिखाने में सबसे अधिक महत्वपूर्ण माना जाता है। ये CTET फर्स्ट पेपर दिसंबर 2018 में पूछा गया प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे उन्नीस, बच्चे में जन्मजात भाषिक क्षमता होती है, इसका एक शिक्षा शास्त्रीय पक्ष है कि पर्याप्त अवसर मिलने पर बच्चा क्या करता है, सुनना बोलना जल्दी सीखेगा, परिचित भाषा जल्दी सीखेगा, नई भाषा आसानी से सीखेंगे, पढ़ना लिखना जल्दी सीखेंगे। CTET सेकेंड पेपर में पूछा गया प्रश्न है, 2019 में पूछा गया प्रश्न है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, नई भाषा आसानी से सीखेगा। क्या होगा, नई भाषा को वह बहुत ही आसानी से सीखेगा। प्रश्न है, बच्चे में जन्मजात भाषिक क्षमता होती है, इसका एक शिक्षा शास्त्रीय पक्ष यह है कि वह पर्याप्त अवसर मिलने पर बच्चा अपनी नई भाषा आसानी से सीख लेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग बीस देखेंगे। उच्च प्राथमिक स्तर पर बच्चों के भाषा विकास की दृष्टि से सबसे कम महत्वपूर्ण है। सबसे कम महत्वपूर्ण यहाँ कह रहा है, सबसे कम महत्वपूर्ण है कहाँ, उच्च प्राथमिक स्तर पर बच्चों की भाषा विकास की दृष्टि से सबसे कम महत्वपूर्ण है क्या, सृजनात्मक लेखन, परिचर्चा, श्रुत लेख या संवाद अदायगी। तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा, आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, श्रुत लेख हो जाएगा। श्रुत लेख, श्रुत लेख से क्योंकि वो लेख लिखने लिखने का कार्य करेगा तो इसमें भाषा विकास इत्यादि बहुत कम उसका विकास होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग इक्कीस देखेंगे। पढ़ने का संबंध है, पढ़ने का संबंध किससे है, अर्थ से, शुद्धता से, तीव्र गति से या अक्षर ज्ञान से। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, अर्थ से। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे बाईस है, प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा की पाठ्य पुस्तक का निर्माण करते समय इस बात पर ध्यान रखा जाए कि पाठ्य बच्चों को पढ़ने के लिए कुशलता का ही विकास करें, बच्चों में साहित्यिक लेखन की क्षमता का ही विकास करें, कुछ पूर्व निर्धारित संदेशों को पहुंचाने के उद्देश्य रखते रखते हों, कुछ पूर्व निर्धारित संदेशों को पहुंचाने के उद्देश्य न रखते हों। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, कुछ पूर्व निर्धारित संदेशों को पहुंचाने के उद्देश्य न रखते हों।
नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग तेईस देखेंगे। बच्चों में पठन के प्रति रुचि जागृत करने के लिए पाठ्य पुस्तक के अतिरिक्त सामग्री का विकास किया जा सकता है। तो इसका ऑप्शन इधर दे दिया है, ऑप्शन इधर हम लोग देख लेते हैं। ऑप्शन यहाँ दे दिया है मूल्य परक का, सरल का, पूरक या जटिल का। प्रश्न एक बार और हम लोग सुनेंगे। प्रश्न था प्राथमिक सॉरी बच्चों में पठन के प्रति रुचि जागृत करने के लिए पाठ्य पुस्तक के अतिरिक्त किस सामग्री का विकास किया जा सकता है, यानी अतिरिक्त किस सामग्री का विकास किया जा सकता है, मूल्य परक का, सरल का, पूरक या जटिल का। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी हो जाएगा पूरक। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग चौबीस देखेंगे। गणित विज्ञान आदि विषयों की कक्षाओं में भी बच्चे भाषा सीखते हैं, यह विचार है, यह किसका विचार है? निराधार है या पूर्णतः है या सत्य है या पूर्णतः असत्य या आंशिक रूप से सत्य है। सॉरी, किसी का विचार नहीं है, यहाँ पे सत्य और असत्य छांटना है। इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, पूर्णतः ही क्या है, एक प्रकार का ये सत्य बात है। यानी गणित विज्ञान आदि विषयों की कक्षाओं में भी बच्चे भाषा सीखते हैं, बिल्कुल सही है, सभी सभी सब्जेक्ट से बच्चे भाषा सीखते हैं। उच्च प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा सीखने में सबसे कम सहायक है पाठ्य पुस्तकों का प्रयोग, संचार माध्यमों का प्रयोग, अन्य विषयों की कक्षाओं में भाषा पर ध्यान देना, समृद्ध भाषा परिवेश की उपलब्धता। CTET सेकंड पेपर जुलाई 2019 में पूछा गया प्रश्न है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए हो जाएगा पाठ्य पुस्तकों का प्रयोग। उच्च प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा सीखने में सबसे कम सहायक क्या है? पाठ्य पुस्तकों का प्रयोग। बाकी आपके संचार माध्यम जो भी होते हैं उससे भी बच्चे बढ़िया से भाषा सीख लेते हैं। अन्य विषयों की कक्षाओं में भी भाषा पर ध्यान देना, समृद्ध भाषा परिवेश की उपलब्धता है, तो सबसे बच्चे भाषा सबसे अधिक सीखते हैं। बाकी जो पाठ्य पुस्तक का प्रयोग होता है इससे बच्चा सॉरी बच्चे क्या करते हैं, कम भाषा इत्यादि सीखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, कितना था, पच्चीस था, छब्बीस देखेंगे हम लोग। प्रश्न छब्बीस इस प्रकार है, भाषा सीखने और भाषा अर्जित करने में मुख्य अंतर का आधार नहीं है। यानी भाषा सीखने और भाषा अर्जित करने में मुख्य अंतर का आधार नहीं है, स्वाभाविकता का, सहजता का, व्याकरण का या भाषाई परिवेश का। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी हो जाएगा व्याकरण का। CTET सेकंड पेपर 2000 जुलाई 2019 में पूछा गया प्रश्न है। यानी भाषा सीखने और भाषा अर्जित करने में मुख्य अंतर का आधार नहीं है किसमें, व्याकरण का। व्याकरण का इसमें कोई रोल नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन सत्ताईस देखेंगे हम लोग। भाषा अर्जित करने के संदर्भ में सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। भाषा अर्जित करने में सबसे ज़्यादा किसका सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? समृद्ध भाषा परिवेश का, संचार माध्यमों का अधिक प्रयोग का, विद्यालय परीक्षा प्रक्रिया का या भाषा पठित सामग्री का। तो अभी ये प्रश्न हम लोग देखे हैं तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए हो जाएगा समृद्ध परिवेश का। भाषा अर्जित करने के संदर्भ में समृद्ध परिवेश क्या है? सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। अट्ठाईसवां प्रश्न हम लोग का इस प्रकार है। उच्च प्राथमिक स्तर की हिंदी भाषा की पाठ्य पुस्तकों में हिंदीतर भाषा को भी जगह मिलनी चाहिए, इस कथन का औचित्य नहीं है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, हिंदीतर भा, भाषियों में आक्रोश को शांत करना होता है। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? हिंदीतर भाषियों के आक्रोश को शांत करना। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे उनतीस। भाषा अर्जन के संबंध में कौन सा कथन सही है? भाषा अर्जन के संबंध में कौन सा कथन सही है? क्या यह सहज होता है, या सरल होता है, या कठिन होता है, या सीखा जाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन ये ये हो जाएगा, यह सहज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। कविता शिक्षण की विधि है, कविता शिक्षण की विधि है कौशल प्रणाली, लेखन प्रणाली, अर्थबोध प्रणाली, अक्षरबोध प्रणाली। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, अर्थबोध अर्थबोध प्रणाली है। यूपी टेट सेकंड पेपर में पूछा गया प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। प्रश्न है, भाषा शिक्षक ने कक्षा कक्ष में व्यक्ति विशेष की आकृति, वेशभूषा, मुद्रा, चेष्टा, स्वभाव, सौंदर्य आदि का वर्णन किया है। शिक्षक किस विद्या का विद्या का शिक्षण कर रहा है? इसका ऑप्शन इधर दे दिया है, इसको देख लेते हैं हम लोग। कह रहा है यात्रा यात्रा वृत्तांत का, स्मरण का, रेखा चित्र का या जीवनी का। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी हो जाएगा रेखा चित्र का। प्रश्न एक बार और हम लोग देख लेंगे। प्रश्न दिया दिया था भाषा शिक्षक में, भाषा शिक्षक भाषा शिक्षक ने कक्षा कक्ष में व्यक्ति विशेष की आकृति, वेशभूषा, मुद्रा, चेष्टा, स्वभाव, सौंदर्य आदि का वर्णन किया। शिक्षक की विद्या विद्या का शिक्षण का शिक्षण करा रहा है। इसका सही उत्तर हो जाएगा रेखा चित्र। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। नाटक शिक्षण में कक्षा कक्षा विनिमय प्रणाली के प्रयोग से शिक्षक के बच्चों का समय व्यर्थ होता है। पात्रानुसार बच्चों द्वारा अभिनय से सीखने की प्रक्रिया में तेजी आती है, बच्चों पर विपरीत प्रभाव पड़ता है, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ये तीनों ऑप्शन गलत गलत है। इसका सही उत्तर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, पत्रानुसार बच्चे द्वारा अभिनय से सीखने की प्रक्रिया में तेजी आती है। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुहेल की मातृभाषा भोजपुरी है। वह हिंदी वाक्य लिखने, लिखते समय अक्सर ने का सही प्रयोग नहीं करता, इसका स्वाभाविक कारण क्या है? सुहेल हिंदी भाषा नहीं जानता है, वह लापरवाह है, वह ध्यान से नहीं लिखता है, वह अपनी मातृभाषा का प्रभाव है। यह उसकी मातृभाषा का प्रभाव है जहाँ बोलते समय अक्सर आवश्यकता स्थितियों में ने का प्रयोग नहीं किया जाता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी ही सही, इसका सही उत्तर हो जाएगा। बिहार टेट सेकेंड पेपर में पूछा गया प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे चौंतीस, भाषा शिक्षण की किस विधि में मातृभाषा को मध्यस्थ नहीं रखा जाता है? जिसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन कह रहा है व्याकरण विधि, सूत्र विधि, अनुवाद विधि या प्रत्यक्ष विधि। यानी भाषा शिक्षण की किस विधि में मातृभाषा को मध्यस्थ नहीं रखा जाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन ऑप्शन डी हो जाएगा प्रत्यक्ष विधि। ऑप्शन डी क्या होता है? प्रत्यक्ष विधि में मातृभाषा को मध्यस्थ नहीं रखा जाता, नहीं मातृभाषा से कोई मतलब नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, भाषा शिक्षण के संदर्भ में किस शिक्षक के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? सॉरी, भाषा शिक्षण के संदर्भ में किसी शिक्षक के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है पाठ्यचर्या सामग्री क्रियाओं का आयोजन करना, भाषा प्रयोग के अधिक अवसर प्रदान करना, निर्धारित पाठ्य पाठ्यक्रम को पूरा करना या परीक्षा का आयोजन कराना। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, भाषा प्रयोग के अधिक अवसर प्रदान करना। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, उच्च प्राथमिक स्तर पर बच्चों की हिंदी भाषा की क्षमता के आकलन में प्रकार्यपरक पक्ष पर बल देने का आवश्यक आवश्यक है। प्रश्न एक बार और हम लोग देखेंगे, उच्च प्राथमिक स्तर पर बच्चों की हिंदी भाषा की क्षमता के आकलन में प्रकार्यपरक पक्ष पर बल देने का आशय है। क्या भाषा प्रयोग पर बल देना है, भाषा के कार्यों को बढ़ावा देना है, भाषा प्रयोग पर पक्ष बताता है या भाषा के कार्यों की सूची बनाना है? तो इसका सही उत्तर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, भाषा प्रयोग पर बल देना होता है, इसके ये सही उत्तर हो जाएगा। CTET सेकंड पेपर में पूछा गया प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, द्वितीय भाषा सीखने के संदर्भ में सबसे कम महत्वपूर्ण है अभिभावक के प्राप्त प्रोत्साहन, भाषा की परीक्षा, अभिवृत्ति या शिक्षक का रवैया। तो सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, अभिभावक से प्राप्त प्रोत्साहन। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, नेहा अपनी बात करते समय अपनी मातृभाषा के शब्दों का प्रयोग करती है, आप क्या करेंगे?
तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, लक्ष्य भाषा के शब्द का प्रयोग करते हुए सहजा सहसा से उसके वाक्य को दोहराएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे उनतालीस है, भाषा शिक्षण की कौन सी विधि मातृभाषा को मध्यक्ष बनाए बिना दूसरी भाषा को सीख सिखाने पर बल देती है? द्विभाषी विधि, अनुवाद विधि, व्याकरण एवं अनुवाद विधि या प्रत्यक्ष विधि। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा प्रत्यक्ष विधि। अभी ये प्रश्न हम लोग अभी जस्ट ही देखे हैं, ये भी प्रश्न एक जुलाई दो हज़ार ग्यारह में पूछा गया प्रश्न है। इसके बाद चालीसवां नंबर हम लोग देखेंगे, समग्र भाषा पद्धति पर आधारित कक्षा। समग्र भाषा पद्धति पर आधारित कक्षा है, कौन सी कक्षा, कैसी कक्षा है? तो ये बच्चों के भा, भाषाई विकास की स्पष्ट समझ पर बल देती है। इसका सही उत्तर ऑप्शन बी हो जाएगा, बच्चों के भाषाई विकास की स्पष्ट समझ पर क्या करती है, बल देती है। यही क्या होता है, समग्र भाषा पद्धति पर आधारित कक्षा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, पहली कक्षा में प्रवेश लेने से पहले आमतौर पर बच्चे आमतौर पर बच्चे क्या करते हैं, यानी पहली कक्षा में प्रवेश लेने से पहले आमतौर पर बच्चे पठन लेखन में पक्ष दक्ष होते हैं या स्व अभिव्यक्ति जानते हैं। तो इसका सही उत्तर यही हो जाएगा, स्व अभिव्यक्ति जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे बयालीस बयालीस नंबर का क्वेश्चन इस प्रकार है, प्राथमिक स्तर पर बच्चों की भाषाई क्षमताओं का विकास करने का अर्थ है भाषाई संरचनाओं पर अधिकार, भाषा प्रयोग की कुशलता पर अधिकार, भाषा अनुकरण की कुशलता पर अधिकार और भाषाई नियमों पर अधिकार। तो बयालीस का सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी सही हो जाएगा, भाषाई अनुकरण की कुशलता पर अधिकार। भाषाई अनुकरण की कुशलता पर क्या करना, अधिकार करना। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे तैंतालीस, hindi की कक्षा में प्रायः हिंदीतर भाषी बच्चे hindi सीखने में अनेक कठिनाइयों का सामना करते हैं क्योंकि वे मन लगाकर hindi नहीं सीखते हैं। hindi सीखने के प्रति उनमें अरुचि होती है। hindi बहुत कठिन भाषा है। प्राय hindi और उनकी मातृभाषा की संरचना में अंतर होता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, प्राय hindi और उनकी मातृभाषा यानी प्राय hindi और उनकी मातृभाषा की संरचना में अंतर होता है, इसलिए वो क्या होता है, hindi सीखने में उनको कठिनाई आती है। c tet फर्स्ट पेपर एक जुलाई दो हज़ार ग्यारह में पूछा गया प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे चौवालीस, बहुभाषिक एवं बहुसांस्कृतिक कक्षा में बहुभाषिक, बहुभाषिक मतलब होता है जिसमें बहुत सारे प्रकार के बच्चे क्या करते हैं, अलग अलग भाषाएं बोलते हैं, यानी अपनी मातृभाषाएं बोलते हैं। एवं बहुसांस्कृतिक कक्षा में बच्चों को मातृभाषा का प्रयोग वर्जित होना चाहिए। नहीं भाई, बच्चों की मातृभाषा को वर्जित कर देंगे तो सीखने में उसको बहुत कठिनाइयाँ इत्यादि आ जाएगी, वो सीख ही नहीं पाएगा। बच्चों की मातृभाषा को समुचित सम्मान स्थान देते हुए मानक भाषा से भी परिचय कराना चाहिए।
तो इसका सही उत्तर यही हो जाएगा, ऑप्शन बी ही इसका सही उत्तर हो जाएगा। बच्चों की मातृभाषा को समुचित सम्मान स्थान देते हुए मानक भाषा से भी परिचय कराना चाहिए। तो ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। CTET फर्स्ट पेपर में पूछा गया प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे पैंतालीस, संस्कृत संस्कृति की दूसरी मंजिल है। जो संस्कृति है, संस्कृत नहीं, यहाँ संस्कृति की बात कर रहा है, नहीं आचरण की बात कर रहा है। चिरंतर मूल्यों का संरक्षण है, संगीत कला इत्यादि का संरक्षण है, परंपरा और रूढ़ का आश्रय स्थल या उपयुक्त सभी है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, उपयुक्त क्या है, सभी है। हरियाणा टेट 2024 में, 2014 में पूछा गया प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, गृह कार्य का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? गृह कार्य जो भी होता है इसका मुख्य उद्देश्य क्या है, यह पूछ रहा है। छात्र को घर पर व्यस्त रखना है, पढ़ाए गए पाठ को दोहराने के लिए अवसर देना है, सुलेख की योग्यता का विकास करना है या संबंधित पाठ में रुचि उत्पन्न कराना है। तो इसका सही उत्तर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, पढ़ाए गए पाठ को दोहराने के लिए अवसर देना है। राजस्थान टेट पेपर 2016 में पूछा गया प्रश्न है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे सैंतालीस, उच्चारण सुधारने का कार्य किन कक्षाओं में करना चाहिए? जो भी उच्चारण होता है उसको सुधारने के लिए किस कक्षा में करने चाहिए? प्राथमिक में, माध्यमिक में, उच्च माध्यमिक या उच्च कक्षाओं में? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, प्राथमिक में ही क्या कर देना चाहिए, सुधार कर लेने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, भाषा सीखने के लिए कौन सा कारक सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? भाषा में व्याकरणिक नियम है, पाठ पर आधारित प्रश्नोत्तर है, भाषा की पाठ्य पुस्तक है, समृद्ध भाषिक वातावरण है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, समृद्ध भाषाई वातावरण। ये क्या करता है, भाषा सीखने के लिए सबसे महत्वपूर्ण कारक है उसका क्या, वातावरण। यानी जिस वातावरण में रहता है उसका वातावरण से ही वो अपने भाषा को बहुत अच्छी तरीके से सीख लेता है। बालक की प्राथमिक शिक्षा उसकी मातृभाषा में दी जाए, यह कहना है, यह मानना है, यह किसका मानना है? मॉन्टेसरी का है, महात्मा गांधी का मानना है या फ्रावेल का या क्लीपैट्रिक्स का? तो इसका सही उत्तर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, ये महात्मा गांधी का मानना है। किसका मानना है? महात्मा गांधी का मानना है। यूपी टेट फर्स्ट पेपर 2016 में पूछा गया प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे 50, प्राथमिक स्तर पर भाषा सिखाने से तात्पर्य है। प्राथमिक स्तर पर भाषा सिखाने का क्या मतलब है, क्या तात्पर्य है? भाषा वैज्ञानिक तथ्य स्पष्ट करना है, भाषा का व्याकरण सीखना है, उच्च स्तरीय साहित्य पढ़ना है या भाषा का प्रयोग सीखना है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, भाषा का प्रयोग सीखना है। CTET फर्स्ट पेपर 2013 में पूछा गया प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे इक्यावन, प्राथमिक स्तर पर शिक्षा का माध्यम है। प्राथमिक स्तर पर शिक्षा कैसी होनी, अंग्रेजी होनी चाहिए? नहीं भैया, अंग्रेजी नहीं होता है। उर्दू होनी चाहिए? उर्दू भी नहीं होनी चाहिए।
कुछ ऑप्शन इधर दे दिया है। प्रश्न इस प्रकार एक बार देख लेंगे। प्राथमिक स्तर पर शिक्षा का माध्यम कैसा होना चाहिए? तो अंग्रेजी और उर्दू तो निकल गए हैं, आगे देखते हैं और कोई क्या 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 बचा है। सी है बच्चों की मातृभाषा होनी चाहिए, बात सही है, यही इसका सही उत्तर हो जाएगा, बच्चों की मातृभाषा होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। बच्चे प्रारंभ से ही, बच्चे प्रारंभ से ही द्विभाषिक होते हैं, बहुभाषिक होते हैं, भाषा में कमजोर होते हैं, एक भाषिक होते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, बहुभाषी होते हैं। प्रारंभ में से बच्चे क्या होते हैं? बहुभाषिक होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग तिरपन देखेंगे। प्राथमिक स्तर की सहायता, सॉरी नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर की पाठ्य पुस्तकों का निर्माण करते समय आप किन बिंदु पर विशेष ध्यान देंगे? हिंदी भाषा में वैविध्य रूप शामिल हो, शामिल हो, उपदेशात्मक पाठ शामिल हो, कहानियाँ अधिक से अधिक शामिल हो, प्रसिद्ध लेखकों की रचनाएं शामिल हो। तो आप कैसे, किस तरह से आप निर्णय लेंगे कि क्या होने चाहिए प्राथमिक स्तर के पाठ्य पुस्तकों में? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ये हो जाएगा हिंदी भाषा के वैविध्यपूर्ण रूप शामिल हो, यानी हिंदी के विभिन्न प्रकार के जो भी रूप हैं इत्यादि सभी इसमें क्या हो, शामिल हो। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, चोमस्की के अनुसार कौन सा कथन सही है? बच्चों में भाषा सीखने की जन्मजात क्षमता नहीं होती है, बच्चे में भाषा सीखने की क्षमताएं बहुत सीमित होती है, बच्चों को व्याकरण सिखाना जरूरी है, बच्चों में भाषा सीखने की जन्मजात क्षमता होती है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, बच्चों में भाषा सीखने की जन्मजात क्षमता होती है। c tet फर्स्ट पेपर 2014 में पूछा गया प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, भाषा सीखने की कौन सी विधि मातृभाषा को मध्यस्थ बनाए बिना दूसरी भाषा को सीखने में सहायता, सहायक होती है? तो इसका देखिए ये जो आपके ये लगभग ये तीसरी बार प्रश्न आ गया है, यानी प्रत्यक्ष विधि जो होता है, यानी तीन बार ये प्रश्न दोहरा चुका है, तो रिपीट कर चुका है। तो इसलिए हम कहते हैं जो भी प्रीवियस ईयर में जो भी प्रश्न पूछे गए हैं तो उसको आप लोग जरूर देखिएगा, क्योंकि यह जो भी प्रश्न होते हैं वो रिपीट करता है। जैसे यह प्रश्न आपकी ये लगभग तीसरी बार आ चुका है। तो पचपन का सही उत्तर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। c tet फर्स्ट पेपर 2015 में पूछा गया प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, भाषा सीखने में मातृभाषा का व्याघात है, आंशिक रूप से होता है, पूर्ण रूप से होता है, नहीं होता है, होता ही होता है। c tet फर्स्ट पेपर 2015 में पूछा गया प्रश्न है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, आंशिक रूप से होता है, यानी भाषा सीखने में मातृभाषा का व्याघात, व्याघात मतलब वो मातृभाषा जो भी होती है वो कम होती है, कहने का मतलब घात मतलब, मतलब कहने का मतलब वो कम होता है, तो आंशिक रूप से कम होता है, बहुत ही कम होता है, ज़्यादा नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे संतावन, भाषा का अस्तित्व एवं विकास के बा, बाहर नहीं हो सकता है। भाषा का अस्तित्व एवं विकास किसके बाहर नहीं हो सकता है? परिवार, समाज, साहित्य या विद्यालय। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी हो जाएगा समाज। यानी भाषा का अस्तित्व एवं विकास समाज के बाहर नहीं हो सकता, समाज में ही इसका विकास होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे अंठावन। यह एक व्याकरण से प्रश्न आ गया, यानी कंटेंट से एक प्रश्न यहाँ पर दे दिया है। निम्नलिखित में से मूर्धन्य व्यंजन बताइए। मूर्धन्य व्यंजन कौन सा है? तो इसका आपका ऑप्शन सी हो जाएगा ट, ठ, ड, ढ। क्या होता है ये? मूर्धन्य होता है, मूर्धा से बोला जाता है। उत्तराखंड टेट 2017 में पूछा गया प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। एक बच्चा अपनी मातृभाषा सीख रहा है, वह दूसरा बच्चा वही भाषा द्वितीय भाषा के रूप में सीख रहा है। दोनों निम्नलिखित में से कौन से समान प्रकार की त्रुटि कर सकते हैं? अत्यधिक संशुद्धता, अति अधिकाधिक सामान्यीकरण, सरलीकरण या विकासात्मक। तो किस प्रकार की त्रुटि करेंगे? तो इसका सही उत्तर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा सरलीकरण। सरलीकरण का क्या करेंगे? वो त्रुटि करेंगे। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। भाषा अधिगम में प्राय कठिनाइयाँ नहीं आती है। संकोची स्वभाव, आत्मविश्वास की कमी, मानसिक अस्वस्थता या मानसिक स्वस्थता। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा मानसिक स्वस्थ स्वस्थता। ये हरियाणा टेट 2014 में पूछा गया प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे इकसठ। प्रश्न इकसठ इस प्रकार है। भाषा संरचना में अपेक्षित भाषा के प्रमुख अंग होते हैं। कितने अंग होते हैं इसका? तो इसका सही उत्तर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, दो अंग होते दो अंग होते हैं। और कौन कौन से होते हैं? लिखित और मौखिक। कौन कौन से होते हैं? भाषा संरचना में अपेक्षित भाषा के प्रमुख अंग कौन कौन से होते हैं? दो। पहला क्या होता है? पहला होता है लिखित और दूसरा होता है आपके मौखिक। यह हरियाणा टेट 2014 में पूछा गया प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। भाषा सीखने का अर्थ उस भाषा की सीखना भी है क्योंकि भाषा किसी भी का एक अभिन्न हिस्सा होती है। तो इसका सही उत्तर होगा आपका भाषा सीखने का अर्थ उस भाषा की क्या होती है? संस्कृति होती है। क्या होती है? संस्कृति सीखना भी है क्योंकि भाषा किसी भी किसी भी यहाँ पर क्या है, संस्कृति, ये भी इसमें भी क्या होगा, संस्कृति, संस्कृति का अभिन्न हिस्सा होती है। तो बासठ का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, संस्कृति और संस्कृति। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, लोकगीतों को भाषा की कक्षाओं में स्थान दिया जाना चाहिए क्योंकि लोकगीत को बढ़ावा देना भाषा शिक्षण का मुख्य उद्देश्य है। लोकगीत गा लोकगीत गाए जा सकते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन, कुछ ऑप्शन इधर दे दिया, इसको हम लोग देख लेते हैं। ऑप्शन सी दे दिया है, केवल लोकगीतों के माध्यम से पारस्परिक मूल्यों की शिक्षा दी जा सकती है, इसमें से बच्चे सांस्कृतिक विशेषताओं से परिचित होते हैं। क्या होता है, इससे बच्चे सांस्कृतिक विशेषताओं से परिचित होते हैं। ऑप्शन डी ही इसका सही उत्तर हो जाएगा। c tet सेकेंड पेपर जुलाई 2011 में पूछा गया प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, प्राथमिक स्तर पर बच्चों की भाषा शिक्षण के संदर्भ में, थोड़ा सा ये बड़ा है, प्राथमिक स्तर पर बच्चों की भाषा शिक्षा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो इसका सही उत्तर होगा आपका, कह रहा है बच्चे समृद्ध भाषा विकास में सहज और स्वतः रूप से भाषा में परिमार्जक कर लेते हैं। बी कह रहा है बच्चे भाषा की जटिल और समृद्ध संरचनाओं के साथ विद्यालय आते हैं। बच्चों की सी है बच्चों की भाषा संकल्प संकल्पनाओं और विद्यालय में प्रचलित भाषा परिवेश में विरोधाभास ही भाषा सीखने में सहायक होता है। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन सी ही इसका सही उत्तर हो जाएगा। बच्चे की भाषा संकल्पना और विद्यालय में प्रचलित भाषा परिवेश में विरोधाभास ही भाषा सीखने में सहायक होता है। आगे हम लोग देखेंगे पैंसठ, भाषा अर्जन भाषा और अधिगम के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? भाषा अर्ध भाषा अर्जन और भाषा अधिगम के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? भाषा अर्जन सहज और स्वाभाविक होता है, जबकि भाषा अधिगम प्रयासपूर्ण होता है। तो ये तो गलत, कौन सा सही नहीं है, यहाँ पर कह रहा कौन सा सही नहीं है, तो ये सही है लेकिन ये गलत ऑप्शन हो जाएगा। रोजगार प्राप्त करने के लिए ही भाषा सीखी जाती है, नहीं भैया रोजगार प्राप्त करने के लिए क्यों भाषा हम लोग सीखेंगे, तो यही सही हो जाएगा क्योंकि ये निगेटिव बात है, बाकी सब आपके सही हो जाएंगे, बाकी सब गलत हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, कक्षा में प्रिंट सम, प्रिंट समृद्ध वातावरण से आशय है। प्रिंट संबंधित वातावरण से क्या आशय है? कक्षा में रंगीन चार्ट, पोस्टर इत्यादि लगाना, कक्षा की दीवारों पर रंगीन कविता आदि पेंट कराना, कक्षा में बड़े आकार में वर्णमाला के चार्ट लगाना, कक्षा में पढ़ाई जा रही विषय वस्तु के अनुरूप लिखित सामग्री प्रदर्शित करना। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, इसका सही उत्तर हो जाएगा कक्षा में पढ़ाई जा रही विषय वस्तु के अनुरूप लिखित सामग्री प्रदर्शित करना। इसी को क्या कहते हैं? कक्षा में प्रिंट समृद्ध वातावरण कहा जाता है। प्रिंट प्रिंट समृद्ध वातावरण कहा जाता है कि कक्षा में पढ़ाई जा रही विषय वस्तु के अनुरूप लिखित सामग्री प्रदर्शित करना। आगे हम लोग देखेंगे सड़सठ, पाल भाषा की कक्षा में अक्सर बाल साहित्य पढ़ते हुए नजर आ, नजर आता है, इसका संभावित कारण है। यानी पाल भाषा की पाल भाषा की कक्षा में अक्सर बाल साहित्य पढ़ते हुए नजर आता है, इसका स्वाभाविक कारण है। तो क्या उसके केवल कहानियाँ पढ़ने का शौक है, उसकी पाठ्य पुस्तक नीरस है, उस उसमें पढ़ने के प्रति ललक है, या शिक्षक का शिक्षण नीरस है? तो इसका सही उत्तर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, उसमें पढ़ने के लिए प्रति ललक है, उसको पढ़ने के प्रति क्या है, ललक है। 2014 में पूछा गया प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, प्रश्न अड़सठ है, कक्षा छः के, एक मिनट थोड़ा सा प्रश्न कट रहा है, इसको थोड़ा सा छोटा कर दें। प्रश्न है अड़सठ है, कक्षा छः के बच्चों के लिए कहानी, कविताओं आदि किताबों का चयन करते समय आप किस बात का विशेष रूप से ध्यान रखेंगे? कक्षा छः, यहाँ कक्षा छः की बात कर रहे हैं, कक्षा छः के बच्चों के लिए कहानी, कविताओं आदि किताबों का चयन करते समय आप किन बात का विशेष रूप से ध्यान रखेंगे? किताब नैतिक उपदेशों से भरी हो, किताबों के पृष्ठ कम हो, किताबें बच्चों की मनोवैज्ञानिक और भाषिक जरूरतों के अनुरूप हो, किताबों में रंगीन चित्र आवश्यक हो। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। किताबों यानी जो भी किताबें हैं बच्चों के मनोवैज्ञानिक और भाषिक जरूरतों के अनुरूप हों। बाकी इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम उनहत्तर देखेंगे, विद्यालय आने से पूर्व बच्चे, विद्यालय आने से पूर्व बच्चे क्या करते हैं ये पूछ रहा है।
सॉरी, विद्यालय आने से पूर्व बच्चे भाषा का बिल्कुल भी ज्ञान नहीं रखते हैं। भाई रखते हैं, अपनी भाषा में समझने समझाने की कुशलता से लैस होते हैं। या कह रहा सभी विषयों को पूरी दक्ष, सभी भाषाओं को पूरी दक्षता रखते हैं, ये भी नहीं है। भाषा के व्याकरण की सचेत समझ रखते हैं, ये भी नहीं है। ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, अपनी भाषा में समझने समझाने की कुशलता से लैस होते हैं। जो भी बच्चे आते हैं कहाँ विद्यालय में पढ़ने आते हैं, इसके पहले उनके अंदर भाषाई ज्ञान हो जाते हैं, वो आपको समझा भी सकते हैं। सत्तर है, बच्चा स्वाभाविक रूप से अपने घर और समाज के वातावरण के अर्जित करता है। क्या करता है? व्याकरण, भाषा, वाक्य, शब्द। इसका सही उत्तर आपका ऑप्शन भी हो जाएगा भाषा। यानी बच्चा स्वाभाविक रूप से अपने घर और समाज के वातावरण के भाषा अर्जित करता है, यानी वातावरण से क्या करता है? भाषा अर्जित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग इकहत्तर देखेंगे। लगभग दो साल के बच्चे लगभग दो साल के बच्चे तार वाली भाषा यानी टेलीग्राफिक स्पीच का प्रयोग करते हैं। तार वाली भाषा का अर्थ है तार से प्रयुक्त होने वाले शब्दों का प्रयोग, अंग्रेजी शब्दों का उपयोग। तो इसका सही उत्तर हम लोग देखेंगे। कुछ ऑप्शन इधर दे दिया है, इसको भी हम लोग देख लेते हैं। ऑप्शन सी दे दिया है, संक्षिप्त वाक्यों का प्रयोग करता है, मुख्य अर्थ को व्यक्त करने वाले संज्ञा, क्रिया, विशेषण आदि को शब्दों वाली अभिव्यक्ति। तो इसका सही उत्तर इकहत्तर का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी ही इसका सही उत्तर हो जाएगा, मुख्य अर्थ को व्यक्त करने वाले संज्ञा, क्रिया, विशेषण आदि को शब्दों वाली अभिव्यक्ति। फर्स्ट पेपर जून 2011 में पूछा गया प्रश्न है। बहत्तर, भाषा अर्जन के संबंध में कौन सा कथन उचित नहीं है? कौन सा कथन उचित नहीं है? यहाँ नहीं की बात कर रहा है, ध्यान देना होगा, नहीं की बात कर रहा है। तो भाषा के नियम सीखे जाते हैं, क्या भाषा के नियम सीखे जाते हैं? चलो आगे बढ़ते, चलिए आगे बढ़ते हैं। परिवेश से प्राप्त आंशिक आंकड़ों के आधार पर सहज रूप से भाषिक नियम बनाए जाते हैं, ये तो सही है। भाषा अर्जन में भाषिक परिवेश महत्वपूर्ण है, ये भी सही है। इसमें समाज सांस्कृतिक विशेषताओं को सहज सहज रूप से ही आत्मसात किया जाता है, ये भी सही है। लेकिन आपका जो ऑप्शन ये दे दिया है भाषा के नियम सीखे जाते हैं, भाई भाषा के नियम सीखे नहीं जाते हैं, भाषा एक जन्मजात प्रवृत्ति है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, निम्नलिखित में से किस उद्देश्य के लिए प्राथमिक स्तर पर भाषा नहीं सीखी जाती है?
क्या जीवन की विभिन्न स्थितियों को साधना, भाषा का व्याकरण सीखना, मन की बात कहना या सुनना, अप, अपनी अनेक जरूरतों को पूरा करना। तो तिहत्तर का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, भाषा का व्याकरण सीखना। या नहीं की बात कर रहा है ना। निम्नलिखित में से किस उद्देश्य के लिए प्राथमिक स्तर पर भाषा नहीं सीखी जाती? तो भाषा का व्याकरण सीखना, इसके लिए भाषा नहीं सीखी जाती। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौहत्तर देखेंगे। भाषा शिक्षण का निर्माणकारी उपागम इस बात पर बल देता है कि व्याकरण के नियम जानना ही शुद्ध भाषा प्रयोग का एकमात्र आधार है। नहीं भाई, ये इस, ये भी, ये तो गलत होगा। समाज में व्याप्त भाषाई व्यवहार का अवलोकन अवलोकन करते हुए बच्चे स्वयं ही नियम बना लेते हैं। नहीं, बच्चों को भाषाई नियम कंठस्थ कराए जाएं, कंठस्थ नहीं कराना है। बच्चों को भाषागत शुद्धता पर विशेष बल देना चाहिए, यह यही सही हो जाएगा। ये जनवरी 2012 में पूछा गया प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। प्रश्न है, भाषा अर्जन और भाषा अधिगम में मुख्य अंतर है। ये प्रश्न हम लोग देख चुके हैं, देखिए भी रिपीट कर रहा है। तो पाठ्य पुस्तक के अभ्यासों का अभ्यास कराने का, ये तो गलत हो जाएगा। स्वाभाविकता का, यही सही हो जाएगा, स्वाभाविकता का इसका सही उत्तर ऑप्शन बी हो जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे छिहत्तर, प्रश्न नंबर छिहत्तर, किस किस तरह के परिवेश में बच्चों का भाषा विकास अपेक्षाकृत बेहतर होगा? कह रहा है कि जो बच्चे हैं उनको किस प्रकार के परिवेश दिया जाए कि भाषा विकास क्या हो, अपेक्षाकृत बेहतर हो। एक परिवार जहां माता-पिता मानक भाषा का प्रयोग करते हैं। संयुक्त परिवार जहां परिवार के सभी सदस्य बच्चों के साथ निरंतर अंतःक्रिया करते हैं। आधुनिक तकनीकी से लैस कक्षा जहां भाषा प्रयोगशाला प्रयोगशाला का निरंतर प्रयोग होता है। शिक्षक द्वारा मानक भाषा का प्रयोग करना। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, एकल परिवार जहां माता पिता मानक भाषा का प्रयोग करते हो, बिल्कुल सही तरीके से भाषा का प्रयोग करते हो, ये सबसे बेहतर तरीका है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे सतहत्तर है, भाषा सीखने और भाषा अर्जित करने में अंतर का सर, सॉरी भाषा सीखने और भाषा अर्जित करने में अंतर का सर्वप्रमुख कारण है भाषा की पाठ्य पुस्तकें, भाषा में आकलन, भाषाई परिवेश, भाषा का व्याकरण। इसमें से कौन सा सही है? इसका सही उत्तर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, भाषाई परिवेश। क्या है? भाषाई परिवेश। c tet फर्स्ट पेपर 2014 में पूछा गया प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे पहली कक्षा की नादिरा पढ़ते हुए बार बार अटकती अटकती है, ऐसे में आप क्या करेंगे? यानी वो एक एक तरीके से उसका जो भी पढ़ने का वाचन है वो सही तरीके से नहीं है, तो आप क्या करेंगे? नादिरा को डांटेंगे? भाई डांटेंगे क्यों, ये तो गलत है। उसे पढ़ने के लिए मना करेंगे? नहीं भाई, ये भी मना नहीं करना है। उसे कहेंगे कि पहले पढ़ना ली सीख लो फिर कक्षा में पढ़ना, ये भी गलत है। धैर्य से काम लेते हुए पढ़ना सीखने में उसकी मदद करेंगे, यही सही हो जाएगा। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे 79 है, hindi की कक्षा में प्रायः हिंदीतर भाषाई बच्चे अभिरुचि प्रदर्शित करते हैं क्योंकि, इसका ऑप्शन इधर देती है, ये भी प्रश्न दोहरा रहा है, ये प्रश्न हम लोग देख चुके हैं। अठहत्तर है ना, सतहत्तर, तो इसका ऑप्शन इधर दे दिया है। अध्यापक उनकी भाषा संबंधित त्रुटियों को सहजता से स्वीकार नहीं करते हैं, उन्हें अपनी भाषा के प्रति विशेष लगाव होता है, उन्हें तुलनात्मक रूप से hindi बहुत कठिन लगती है, उन्हें hindi सीखने का उपयोग नज़र नहीं आता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका, सही उत्तर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, अध्यापक उनकी भाषा संबंधित त्रुटियों को सहज से स्वीकार नहीं करते हैं। प्रश्न था, hindi की कक्षा में प्रायः हिंदीतर भाषी बच्चे अभिरुचि प्रदर्शित करते हैं क्योंकि, अभिरुचि मतलब उनको रुचि नहीं आता है। कब नहीं आता है? क्यों? जब अध्यापक क्या करते हैं, उनकी भाषा संबंधित त्रुटियों को सहजता से स्वीकार नहीं करते, उनको डांटते हैं इत्यादि करते हैं, तो उनको उनकी रुचि क्या हो जाती है, कम हो जाती है भाषा सीखने में। पढ़ना सीख सीखने का वास्तव में सबसे अच्छा तरीका यह है कि बच्चे, यानी पढ़ना सीखने का वास्तव में सबसे अच्छा तरीका यह है कि बच्चे बिना मात्रा वाले शब्दों की वर्तनी बता सकें, चित्र के साथ अनुमान लग, लगाना सीखें, सबसे पहले वर्णों की पहचान करना सीखें, बारह खड़ी अच्छी तरीके से याद करें। c tet फर्स्ट पेपर 2016 में पूछा गया प्रश्न है। इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, इसका सही हो जाएगा चित्र के साथ अनुमान लगाना सीखें। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। साधारण तौर पर शिक्षक यह समझते हैं कि बच्चों को लिखना तथा सिखाना चाहिए जब बच्चे उन्हें वर्डों की पहचान हो जाए। यह विचार पूरी तरीके से सही एवं स्वीकार है, वैज्ञानिक है, बाल स्वभाव के अनुकूल है या अवैज्ञानिक है। c tet फर्स्ट पेपर फरवरी 2016 में पूछा गया प्रश्न है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, अवैज्ञानिक है। ये क्या है? अवैज्ञानिक है। यानी साधारण तौर पर शिक्षक यह समझते हैं कि बच्चों को लिखना तब सिखाना चाहिए जब उन्हें वर्डों की पहचान हो जाए। यह विचार पूर्ण रूप से क्या है? अवैज्ञानिक है। बच्चों को एक साथ दोनों कराना चाहिए, लिखना और पढ़ना दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। प्राथमिक स्तर पर एक अध्यापिका संज्ञा पढ़ाते समय पहले संज्ञा की परिभाषा बताती है, उसके बाद उससे संबंधित उदाहरण समझाती है। अध्यापिका व्याकरण शिक्षण की कौन सी विधि अपनाती है? क्या सूत्र विधि है, आगमन विधि है, निगमन विधि है, प्रत्यक्ष विधि है? तो कौन सी विधि है? इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका निगमन विधि। क्या होता है? निगमन विधि। आगे हम लोग देखेंगे तिरासी है, भाषा अर्जन के बारे में कौन सा कथन सही है? भाषा अर्जन के बारे में कौन सा कथन सही है? यह विद्यालय से ही होता है। भाई भाषा अर्जन तो कहीं से भी हो सकता है, समाज से हो सकता है, घर से हो सकता है, केवल विद्यालय से कैसे हो जाएगा? यह परिवार में ही होता है, परिवार में होता है लेकिन केवल परिवार में ही नहीं होता, यह सहज होता है यह कठिन होता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यह सहज होता है, यह सहज होता है। केवल यहाँ पे दे दिया है यह परिवार में ही होता है, में ही होता है, नहीं होता, परिवार से होता है तो सही होता है, यह कठिन होता है, कठिन नहीं होता है, ये सही होता है। यह सेकेंड फर्स्ट पेपर सितंबर 2016 में पूछा गया प्रश्न। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग चौरासी देखेंगे। बहुभाषी कक्षा से तात्पर्य है, बहुभावी कक्षा से क्या तात्पर्य है, क्या होता है बहुभाषी कक्षा? जिस कक्षा में प्रत्येक बच्चे के घर पर घर की बोली को सम्मान दिया जाता हो, जहां बहुत सी भाषाओं का अध्या-, अध्यापन किया जाता हो, जिस कक्षा में शिक्षक शिक्षिका दो या दो से अधिक भाषाएं पढ़ लिख सकते हैं, जिस कक्षा में कम से कम दो भाषाओं में पाठ्य पुस्तक उपलब्ध हो। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, इसका सही उत्तर हो जाएगा जिस कक्षा में प्रत्येक बच्चे के घर की बोली को सम्मान दिया जाता हो। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे पचासी। प्रश्न है, एक मिनट, प्रश्न है दूसरी कक्षा में पढ़-, पढ़ने वाला रोहित हिंदी की कक्षा में अपनी मातृभाषा में बात करता है, आप क्या करेंगे? वो अपनी किस में बात करता है? अपनी मातृभाषा में बात कर रहा है, तो आप क्या करेंगे ये पूछ रहा है। बाकी बच्चों से उसकी भाषा सीखने के लिए कहेंगे, उसे डांटेंगे, भाई डांटना तो नहीं है, उसे बिल्कुल अनदेखा करेंगे, अनदेखा भी नहीं करने हैं, अनदेखा तो नहीं करने हैं, उसकी भाषा को समझ, समझने की कोशिश करेंगे। तो पचासी का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, उसकी भाषा को समझने की क्या करेंगे, कोशिश करेंगे।
फिर आगे हम लोग देखेंगे छियासी, बच्चों का अपने लेखन के प्रति आत्मविश्वास जगाने के लिए जरूरी है। क्यों जरूरी है? उनकी वर्तनी की शुद्धता को सहारा सहारा जाए, उनके द्वारा लिखी गई बात का सम्मान दिया जाए, उनके लिखने की गति पर ध्यान ध्यान दिलाया जाए, उनके अक्षरों की बनावट की प्रशंसा की जाए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, उनके द्वारा लिखी गई बात का सम्मान किया जाए, चाहे वो गलत लिखे सही लिखे, लेकिन उनको क्या करना है, सम्मान देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे सत्तासी। क्वेश्चन सत्तासी भाषा शिक्षण पर हुए शोध बता बताते हैं कि द्वितीय यानी विदेशी भाषा में दक्षता सीखने वाले की और पर ही ज़्यादा निर्भर करती है। तो इसका ऑप्शन इधर दे दिया, ऑप्शन इधर दिया, तो थोड़ा सा ये प्रश्न, चलिए कोई नहीं, ऑप्शन दिया है अभिवृत्ति, अभिप्रेरणा, अभिप्रेरणा, अभिवृत्ति, परिवार, संस्कृति, वर्ग या अभिप्रेरणा, उपलब्धि। प्रश्न एक बार हम सुन लेंगे, देख लेंगे। प्रश्न था भाषा शिक्षण पर हुए शोध बताते हैं कि द्वितीय यानी द्वितीय यानी विदेशी भाषा में दक्षता सीखने वाले की और पर भी ज़्यादा निर्भर करती है। तो इसका सही उत्तर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, अभिवृद्धि और अभिप्रेरणा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन अट्ठासी इस प्रकार है, उच्च प्राथमिक स्तर पर हिंदी सीखने सिखाने की प्रक्रिया में किसकी महत्वपूर्ण भूमिका नहीं है? किसकी महत्वपूर्ण भूमिका नहीं है? संचार माध्यम की, पाठ्य पुस्तक की, अभ्यास पत्र की या प्रश्न पत्र का। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, प्रश्न पत्र का कोई भूमिका नहीं होता है, क्योंकि प्रश्न पत्र में बालक क्या करता है, केवल प्रश्न का उत्तर ही देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, रूप बड़े समूह के सामने अपनी बात कहते समय अटकती है, यानी रूपा बड़े समूह के सामने अपनी बात कहते समय क्या करती है, अटकती है। एक शिक्षक के रूप में आप उसकी सहायता कैसे करेंगे? वो बात करते समय क्या कर रही है, अटक रही है, तो उस, उसमें बलपूर्वक आत्मविश्वास उत्पन्न करेंगे। बलपूर्वक कैसे करेंगे भाई, मार पीट के करेंगे, ये तो गलत हो जाएगा आपका। उसे हमेशा बड़े समूह के सामने बोलने के लिए ही कहेंगे, नहीं उसको पहले छोटे समूह में कहेंगे बोलने के लिए। प्रारंभ में छोटे छोटे समूहों की बात करने करने के भरपूर अवसर देंगे। ये ऑप्शन सी इसका सही उत्तर, उत्तर हो जाएगा। पहले छोटे छोटे समूह में जब वो बात करेगी, सही तरीके से करने लग जाएगी, तब उसको क्या करना है, बड़े समूह में बात करने के लिए कहा जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे नब्बे, भाषा सीखने की क्षमता जन्मजात होती है, यह यह विचार किसकी देन है?
स्किनर का, पावला पावलाव का, चॉम्स्की का या थॉर्नडाइक का। भाषा सीखने की जन्मजात क्षमता होती है, तो ये कौन कहा है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, चॉम्स्की। ये कौन कहा है? Noam Chomsky. CTET second paper सितंबर 2015 में पूछा गया प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे इक्यानवे, हिंदी भाषा की कक्षा में एक बच्चा बोलते समय अपनी मातृभाषा के शब्दों का प्रयोग करता है, ऐसी स्थिति में आप क्या करेंगे? ये प्रश्न हम लोग देख चुके हैं, लेकिन दोबारा हम लोग देखेंगे। तो ऐसी परिस्थिति में हम उसे टोकेंगे नहीं और उसकी मातृभाषा के शब्दों के स्थान पर हिंदी के शब्दों का प्रयोग कर वाक्य को दोहराएंगे। इसका सही उत्तर ऑप्शन ए ही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, क्वेश्चन बानवे हम लोग देखेंगे, भाषा अर्जन और भाषा अधिगम के में अंतर का आधार नहीं है। भाषा अर्जन और भाषा अधिगम में अंतर का आधार नहीं है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन क्या वो स्वाभाविकता का है, सहजता का, सा, सांस्कृतिका सांस्कृतिका का है या कुशलता का? तो ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा कुशलता का। यानी भाषा अर्जन और भाषा अधिगम में अंतर का आधार नहीं है किसका? कुशलता का। बाकी सब गलत है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, उच्च प्राथमिक स्तर पर प्रश्न है, उच्च प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा शिक्षण का एक सर्वाधिक महत्वपूर्ण उद्देश्य है। क्या उद्देश्य है? बच्चों को पाठों के अंत में दिए गए उदाहरणों का अभ्यास कराना या बच्चों में समझ के साथ पढ़ने और लिखने की क्षमता का विकास कराना। ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। ऑप्शन बी ही इसका सही उत्तर हो जाएगा। बच्चों में समझ के साथ पढ़ने और लिखने की क्षमता का क्या कराना, विकास कराना। आगे हम लोग देखेंगे चौरानवे, प्राथमिक स्तर पर बच्चों के शुरुआती भाषा विकास में सर्वाधिक योगदान दे सकते हैं या दे सकती हैं। टीवी पर देखे जाने वाले पंद्रह मिनट के कार्टून कार्टून कार्यक्रम या गृह कार्य पर व्यय किए जाने वाले तीस मिनट, एफएम पर पंद्रह मिनट सुने जाने वाले समाचार या परिवार में होने वाली परस्पर गुणवत्तापूर्ण बातचीत। इसका सही उत्तर ऑप्शन डी हो जाएगा। चौरानवे का उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी हो जाएगा। परिवार में होने वाली परस्पर गुणवत्तापूर्ण बातचीत से ही बच्चे क्या करेंगे? प्राथमिक स्तर पर बच्चों के शुरुआती भाषा विकास होता है, वहीं पर होता है। कहाँ पे होता है? घर पे ही होता है। आगे हम लोग देखेंगे पंचानवे, प्रश्न पंचानवे इस प्रकार है, उच्च प्राथमिक स्तर पर अपनाई जाने वाली भाषा शिक्षण युक्तियों में से आप किसे सबसे कम महत्व देंगे? औपचारिक एवं औपचारिक एवं अनौपचारिक पत्र लेखन, अधूरी कहानी को पूरा कर सुनाना तथा लिखना, उचित गति एवं प्रवाह के साथ पढ़ना, चित्र दिखाकर उस पर आधारित कविता कहानी लिखना। तो पंचानवे का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी सही हो जाएगा, चित्र दिखाकर उस पर आधारित कहानी या कविता लिखना। इससे क्या हो जाएगा, बच्चों में एक तरह से काल्पनिक और जो तार्किक क्षमता होगी उसका विकास होगा। भाषाई विकास तो होगा, इसके साथ भी तार्किक यानी कल्पना इत्यादि का भी विकास होगा। साथ में भाषा प्रश्न है छियानवे है, भाषा अर्जन के संबंध में कौन सा कथन उचित नहीं है? भाषा अर्जन के संबंध में कौन सा कथन उचित नहीं है, नहीं की बात कर रहा है। सभी बच्चों में भाषा अर्जन की स्वाभाविक क्षमता होती है। भाषा अर्जन के लिए नियम सिखाए जाते हैं। भाषा अर्जन को सहज बनाने के लिए समृद्ध भाषिक परिवेश होना चाहिए। बिना विद्यालय गए भाषा अर्जन संभव है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, इसका सही उत्तर हो जाएगा, क्योंकि भाषा अर्जन के लिए नियम सिखाए जाते हैं, भाषा अर्जन के लिए कोई नियम नहीं होता है। बालक अपने भाषा को अपने घर पे भी सीख सकता है, स्कूल में सीख सकता है, समाज इतिहास से भी सीख सकता है। तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे संतानवे, पूरी पाठ्यचर्या में भाषा की भूमिका को अनदेखा नहीं किया जा सकता है। तो इस डॉट में क्या हम लोग भरेंगे? ज्ञान निर्माण, व्याकरण निर्माण, आकलन निर्माण या मूल्य निर्माण। तो इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन ए हो जाएगा ज्ञान निर्माण। यानी पूरी पाठ्यचर्या में ज्ञान निर्माण में भाषा की भूमिका को अनदेखा नहीं किया जा सकता है। तो ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, नीना की कक्षा में बच्चे अक्सर एक संकल्पना संकल्पना यानी वस्तु प्राणी के लिए अलग अलग भाषाओं के शब्द खोजते हैं। नीना ऐसा क्यों करती है? बच्चों को व्यस्त रखने के लिए, बच्चों की मातृभाषाओं की जानकारी प्राप्त करने के लिए, बहुभाषिकता को बढ़ावा देने के लिए, शिक्षण को अधिक रोचक एवं व्यस्ततापूर्वक बनाने के लिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, बहुभाषिता को बढ़ावा देने के लिए। यानी नीना की कक्षा में बच्चे अक्सर एक संकल्पना नहीं वस्तु प्राणी के लिए अलग अलग भाषाओं के शब्द खोजते हैं। नीना ऐसा क्यों करती है? क्योंकि वो बहुभाषिकता को बढ़ावा देने के लिए करती है। CTET सेकेंड पेपर भाषा टू टू में आया है 2013 में यह प्रश्न पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे और यह हम लोग का वीडियो का लास्ट प्रश्न होगा।
प्रश्न है, श्रव्य प्रसारण माध्यम के अंतर्गत रखा जा सकता है, क्या रखा जा सकता है? समाचार पत्र, रेडियो, विविध पत्रिकाएं या पोस्टर। एमपी टेट 2011 में पूछा गया प्रश्न है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा रेडियो, यानी श्रव्य प्रसारण माध्यम के अंतर्गत रखा जा सकता है, क्या रखा जा सकता है? रेडियो। बाकी समाचार पत्र भी नहीं होगा, विविध पत्रिकाएं भी नहीं होंगे और पोस्टर भी नहीं होंगे, क्योंकि इस, इसमें से आवाज़ नहीं आता, जबकि रेडियो क्या होता है, ये रेडियो से आवाज़ आता है। यहाँ स्पष्ट लिखा है श्रव्य प्रसारण। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद कर रहे हैं आप लोग को यह वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि इस प्रकार का वीडियो बनाए तो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, अगले नए प्रश्न के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।